जय माँ लक्ष्मी। स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल Gyan Anusar में। तो आज की इस वीडियो में मैं बात कर रही हूँ शुक्रवार के दिन माता वैभव लक्ष्मी की पूजा आराधना की, उनके व्रत से जुड़े हुए सभी नियमों की। दोस्तों, अगर आप भी माँ वैभव लक्ष्मी का व्रत शुरू करना चाह रहे हैं तो आज इस वीडियो में संपूर्णतया से जो पूरी व्रत की विधि है, जो नियम है, वो तमाम जानकारियाँ व्रत शुरू करने से लेकर उद्यापन तक की इस एक वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ। और साथ में ही आपको इस वीडियो में मैं पूजा विधि भी दिखाती जा रही हूँ, तो आप पूजा विधि भी देखते चलिए। तो दोस्तों, वैभव लक्ष्मी व्रत से जुड़ी समस्त जानकारियाँ, जैसे आपको व्रत कब से शुरू करने चाहिए, कितने व्रत करने चाहिए, कौन-कौन लोग इस व्रत को कर सकते हैं, व्रत में आपको क्या भोग लगाना चाहिए, व्रत में क्या खाना चाहिए, और पूजा का भी दोस्तों समय सुनिश्चित होता है व्रतों में, तो व्रत में आपको किस समय पूजा करनी है, कैसे पूजा करनी है, वैभव लक्ष्मी की पूजा में किन चीज़ों का होना बेहद ज़रूरी है, पूजा के समय आपको क्या वस्त्र पहनने चाहिए, व्रत बाहर जाते हैं तो करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, अगर आप मासिक धर्म से हैं या घर में सूतक पातक है तब व्रत कंटिन्यू करना चाहिए या स्किप कर देना चाहिए। तो इस प्रकार की समस्त जानकारियाँ इस व्रत के जो भी नियम हैं जिससे आपको व्रत के पूर्ण फलों की प्राप्ति हो, इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो व्रतों त्योहारों से जुड़ी समस्त प्रकार की इसी तरह की जानकारियों के लिए आपके अपने चैनल Gyan Anusar को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि माता वैभव लक्ष्मी के व्रत का महत्व क्या है, क्यों करते हैं माता वैभव लक्ष्मी का व्रत। तो देखिए, माता लक्ष्मी के आठ स्वरूप होते हैं, जिसमें कि धन लक्ष्मी माता का जो स्वरूप है उनकी पूजा आराधना वैभव लक्ष्मी व्रत में हम करते हैं। तो माता के व्रत पूजा आप चाहें तो धन ऐश्वर्य के लिए, सुहाग सौभाग्य के लिए, जल्दी शादी के लिए, सुयोग्य घर वर के लिए, नौकरी व्यापार में उन्नति के लिए, संतान सुख के लिए किसी भी कामना से कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो बात आती है कि व्रत कौन-कौन कर सकते हैं। तो देखिए, वैसे तो जो सौभाग्यशाली स्त्रियां होती हैं वो इस व्रत को करती हैं, लेकिन मनाही किसी की भी नहीं है, कुछ भी ऐसा वर्णित नहीं है। कुंवारी लड़कियां इस व्रत को कर सकती हैं, पुरुष कर सकते हैं, मतलब कोई भी इस व्रत को कर सकता है। अब दोस्तों, व्रत के शुरू करने का महत्व बहुत अधिक होता है वैभव लक्ष्मी के व्रत में। तो देखिए, खरमास यानी कि मलमास को छोड़कर आप किसी भी महीने के शुक्ल पक्ष के शुक्रवार से इस व्रत को शुरू कर सकते हैं।
और अब सबसे शुभ समय कौन से होते हैं व्रत को शुरू करने के लिए? तो देखिए, माघ का महीना, मार्ग शीर्ष का महीना, बैसाख मास, इन मासों में यदि आप व्रत शुरू करते हैं तो बहुत ज़्यादा फलदायी होता है। और अब बात आती है कि व्रतों की हमें कितनी संख्या धारण करनी चाहिए। तो देखिए दोस्तों, हमारे जो सनातन धर्म में व्रतों की संख्या विषम संख्या मानी गई है, तो इसमें आप कम से कम 11 या 21 या कोई कोई 51 व्रतों का भी संकल्प लेते हैं। तो इस प्रकार से आपको व्रतों का संकल्प लेना है। प्रथम शुक्रवार को जब आप शुरू करेंगे तभी आप व्रतों का संकल्प ले लेंगे। अगर आप 11 व्रत रखना चाहते हैं तो 11 व्रतों का, या इससे अधिक रखना चाहते हैं तो अधिक का भी रख सकते हैं, लेकिन कोई भी व्रत बहुत ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहिए। अगर आप चाहें तो उद्यापन करके फिर से आप शुरू कर लें। तो अब बात कर लेते हैं कि पूजा के लिए हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो सामान है जिसकी व्यवस्था हमें ज़रूर से कर लेनी है, तो वो है एक देखिए माता की प्रतिमा, श्री यंत्र, एक वैभव लक्ष्मी व्रत की कथा पुस्तिका, सोने का या चांदी का एक गहना ज़रूर चाहिए होता है। और अगर सोना चांदी नहीं रख पा रहे हैं पूजा में तो कम से कम रुपया नकदी जो भी घर में है, मतलब धन की पूजा हमें वैभव लक्ष्मी के व्रत में करनी होती है। और देखिए पूजा का जो समय है वो हमें किस समय पूजा करनी है। वैभव लक्ष्मी के व्रत में पूजा का जो समय है वो बहुत अधिक महत्व रखता है। तो ये पूजा हमें शाम के समय यानी कि गोधूली बेला में सूर्यास्त से पहले संपन्न कर लेनी चाहिए। उसके बाद आप भोजन ग्रहण करेंगे। तो देखिए माता वैभव लक्ष्मी के व्रत में प्रसाद आपको क्या चढ़ाना चाहिए, तो प्रसाद में आप माता लक्ष्मी को सफ़ेद चीज़ जैसे कि खीर, मखाने, बताशे, दूध से बनी सफ़ेद खोए की मिठाई का भोग लगाएं। माता लक्ष्मी को ये सभी चीज़ें प्रिय हैं। और देखिए दोस्तों, माता वैभव लक्ष्मी के व्रत में आपको एक भोग हमेशा लगाना चाहिए। अगर आप बहुत सारे या दो तीन प्रकार के भोग लगाते हैं तो लगाएं, लेकिन एक भोग जैसे कि व्रत में आपने खीर का भोग लगाया जो कि अधिकतर लोग लगाते हैं, तो खीर का भोग प्रथम शुक्रवार जब आप व्रत शुरू करेंगे उससे लेकर उद्यापन के दिन तक आपको ज़रूर रखना चाहिए। और साथ में आप चाहें तो केले का भोग भी लगा सकते हैं, लेकिन ध्यान ये रखें कि वही भोग वही फल आप लें जो हर बार हर शुक्रवार को आप लगा सकते हैं। अब देखिए माता को लाल पुष्प अति प्रिय होता है, तो लाल फूल चाहे वो कमल का हो, गुड़हल का हो या गुलाब का हो या कोई भी सीज़न का लाल फूल आपको हर वैभव लक्ष्मी के व्रत में अर्पित करना है।
अब देखिए, ये ज़रूरी नहीं है कि अगर आपने प्रथम शुक्रवार को कमल का फूल चढ़ाया तो हर शुक्रवार को आपको कमल का ही फूल चाहिए, या गुलाब का चढ़ाया तो गुलाब का ही चाहिए। कोई भी लाल रंग का फूल आपको हर शुक्रवार को चढ़ाना है। अब देखिए, आपने जैसा कि पूजा में देखा, मैंने कलश के नीचे चावल का छोटा सा ढेर लगाया है, तो ये भी एक पूजा का नियम है जिसके विषय में मैं आपको बताती हूँ। तो आपको कलश की स्थापना चावल के ढेर के ऊपर ही करनी है और ये जो चावल होंगे ये आपको यहाँ वहाँ नहीं करने हैं, विसर्जित नहीं करने हैं। इन चावलों को आपको अगले दिन चिड़ियों को दाना के रूप में डाल देने हैं। ये भी पूजा का एक बहुत ज़रूरी नियम है। तो अब बात कर लेते हैं कि पूजा के समय आपको कपड़े क्या पहनने हैं। तो कोशिश ये करें कि लाल रंग के वस्त्र पहनकर आप पूजा करें, कथा करें और वो जो वस्त्र आप पहनेंगे लाल रंग के वो साफ सुथरे और धुले हुए होने चाहिए। खासकर महिलाएं इस बात का ध्यान रखें और वही एक लाल वस्त्र आप हर शुक्रवार को धारण करके पूजा करें। और अब बात आती है जो सबसे ज़रूरी नियम है पूजा का, वो ये है कि ये व्रत आपको अपने घर में ही करना होता है। अपने ससुराल में इस व्रत को करें या आप अपने पति के साथ कहीं रेंट पर रह रही हैं तो वहाँ भी इस व्रत को कर सकती हैं। और इस व्रत में बाहर का कुछ भी नहीं खाया पिया जाता। अगर आपको मजबूरन कहीं जाना पड़ रहा है थोड़ी बहुत देर के लिए तो अपने साथ अपने खाने पीने का लेकर जाएं, या अगर हफ्ते दस दिन के लिए बाहर जाना चाहती हैं, आपने जैसे पांच शुक्रवार किए और छठवें शुक्रवार को कहीं जाना पड़ रहा है, तब आप देखिए व्रत छोड़ दीजिए, इस व्रत को स्किप कर दीजिए। इस व्रत में ऐसी कंटिन्यूअसली की कोई वो नहीं है कि आपको रहना ही है। जैसे सोलह सोमवार हैं वो छोड़े नहीं जाते हैं, व्रत की कड़ी टूट टूटनी नहीं चाहिए, तो इसमें ऐसा नहीं है, आप बीच में व्रत छोड़ सकती हैं। अगर आप पीरियड से हैं या घर में सूतक पातक है, मतलब बच्चे का जन्म हुआ है या किसी की मृत्यु हो गई है, तब आप इस व्रत को छोड़कर अगले शुक्रवार से व्रत को धारण करें। अब देखिए खाने का क्या विधान है इस व्रत में। तो देखिए व्रत में आप एक समय मीठा भोजन शाम की पूजा के बाद कर सकते हैं और बहुत से लोग सेंधा नमक भी खा लेते हैं। तो ये देखिए आपकी श्रद्धा के और सामर्थ्य की और सबसे ज़्यादा शारीरिक क्षमता की बात है। तो जिस प्रकार से आपका शरीर साथ दे आप उस प्रकार करें और शाम को एक समय मीठा अन्न का भोजन कर सकते हैं, या अगर शरीर साथ नहीं दे रहा है तो नमक भी खा सकते हैं। जो भी आपने भोग लगाया उसके साथ में पूड़ी पराठा ये चीज़ें भी ले सकते हैं। और दिन में भी आप सुबह की पूजा के बाद चाय, फल, दूध इस तरह से ये चीज़ें भी ले लें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और देखिए अब बात करते हैं उद्यापन की। तो उद्यापन में आपको कम से कम सात स्त्रियां बुलानी हैं और उन्हें एक एक पुस्तक उपहार में दें वैभव लक्ष्मी व्रत की, और जो भी भोग बनाया है वो साथ में दें। और अपनी श्रद्धा के अनुसार आप सुहाग की सामग्री भी रख सकते हैं और जितनी दान दक्षिणा आपको देनी है अपने सामर्थ्य के हिसाब से वो आप दे सकते हैं। उन्हें घर बुलाकर पहले तो भोजन कराएं, इसके बाद ये सभी सामग्री देकर उनको तिलक करें, आशीर्वाद लें उनका। और उद्यापन में आप इस बात का ध्यान रखें कि उद्यापन में संकल्प छुड़ाने की जो विधि होती है वो जैसे कि मैंने वीडियो में दिखाई, आप एक श्रीफल या फल ले लें, उसके ऊपर दक्षिणा रख के आप संकल्प को पूरा करने की जो विधि होती है वो करें। और एक श्रीफल भी जरूर फोड़ना है आपको उद्यापन में, और साथ में हवन जरूर करना है। अब बहुत से लोग ये कहते हैं कि क्या हवन करना ज़रूरी है, तो जी हाँ, हवन आप जिस तरह उद्यापन के बिना व्रत पूर्ण नहीं होता, उसी तरह आपको उद्यापन में हवन करना बहुत ज़रूरी है पूर्ण फलों की प्राप्ति के लिए। और देखिए, उद्यापन के दिन जिन्हें भी आप निमंत्रित करेंगे उनको वही भोजन कराएंगे जो आप हमेशा से हर व्रत में खाते आए हैं। इस बात का भी आप विशेष ध्यान रखें, ये भी व्रत से जुड़ा एक बहुत महत्वपूर्ण नियम है। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो में दी गई जानकारी से आप सभी को लाभ प्राप्त हो। जय माँ लक्ष्मी।